नमस्कार दोस्तों, हमारे चैनल ias with harimohan में आपका बहुत बहुत स्वागत है। मैं सीता सिंह आपके साथ बायोलॉजी का सेक्शन डिस्कस कर रही हूँ। मेरी पिछली कई सारी वीडियोस से मैंने आपको सेल चैप्टर पढ़ाया है और सेल चैप्टर में हर एक वीडियो में मैंने आपके सामने एक टॉपिक को डिस्कस किया है। लास्ट वीडियो में मैंने आपके साथ माइटोकॉन्ड्रिया शेयर किया था और आज की वीडियो में मैं आपके साथ PLASTIDS को डिस्कस करने जा रही हूँ। तो चलिए आइए जानते हैं कि PLASTIDS क्या होते हैं, PLASTIDS को किसने डिस्कवर किया, PLASTIDS क्या-क्या करते हैं और PLASTIDS कौन-कौन होते हैं। सबसे पहले हम चल रहे हैं यहाँ पे बात करते हैं PLASTIDS की डिस्कवरी को लेकर के और बेसिकली ये PLASTIDS किस-किस में पाए जाते हैं। तो देखिए, आपने मेरी पहली वीडियो जो देखी है, मैंने एक स्क्रीन पे एक डायग्राम बनाया है, सेल को इसमें खुला हुआ दिखाया है जिसमें हमें ग्रीन ग्रीन कलर के पार्ट्स दिखाई दे रहे हैं। इसके जस्ट बगल में जो आप देख रहे हैं वो है आपके सामने लीफ का डायग्राम, राइट। तो प्लांट लीफ आप देख रहे हैं यहाँ पर। तो कुल मिलाकर के इस डायग्राम से ये चीज़ बिल्कुल क्लियर हो रही है कि PLASTIDS या तो प्लांट्स में पाए जाते हैं या फिर ऐसे ऑर्गेनिजम्स में पाए जाते हैं जो फोटोसिंथेसिस करना जानते हैं। हालांकि प्लांट्स और एक एनिमल है जो फोटोसिंथेसिस करता है, उसका नाम है यूग्लीना, और वो जिस class के अंदर आता है वो है यूग्लीनॉइड्स, राइट। तो यूग्लीनॉइड्स जो हैं वो प्रोटिस्ट होते हैं और इन प्रोटिस्ट में फोटोसिंथेसिस करने की एबिलिटी होती है, इसलिए इनमें भी PLASTIDS प्लांट्स की तरह पाए जाते हैं। इसके बाद एनिमल है जिसमें PLASTIDS बिल्कुल भी नहीं पाए जाते। फंजाई अपना खाना खुद नहीं बना सकती हैं, इसलिए उनमें नहीं पाए जाते, और क्योंकि बैक्टीरिया के पास कोई सेल ऑर्गेनल नहीं होता है तो बैक्टीरिया में भी ये नहीं पाए जाते हैं। तो आपके सामने जो ऑप्शन बचते हैं जिसमें प्लास्टिड पाए जाते हैं वो या तो प्लांट्स हैं या फिर वो एनिमल हैं जो ऑटो और हेट्रोट्रॉप दोनों होता है, और इस कैटेगरी में जो आते हैं उन्हें हम यूग्लीनॉइड्स कहते हैं, राइट। PLASTIDS की डिस्कवरी के बारे में जब हम बात कर रहे हैं तो हम बताते हैं कि एक साइंटिस्ट थे जिनका नाम था अर्नस्ट हेकल, जिन्होंने PLASTIDS को डिस्कवर किया था। इसके बाद ए एफ डब्ल्यू शिम्पर, इन्होंने ये बताया था कि PLASTIDS क्या काम करते हैं और PLASTIDS की प्रॉपर क्लियर कट डेफिनेशन इन्होंने दी थी।
PLASTIDS लाइफ प्रोसेसेस के लिए बहुत बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं, हमारे लाइफ प्रोसेस में बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं। द रीज़न बीइंग, क्यों? क्योंकि हर किसी ऑर्गेनिज्म को जिंदा रहने के लिए एनर्जी की ज़रूरत होती है और एनर्जी न्यूट्रिशन माने फूड से मिलती है। और इन एनी हाउ कोई भी ऑर्गेनिज्म क्यों ना हो, राइट, वो ओवरऑल किसी भी टाइप का कंज्यूमर हो, ओवरऑल वो डायरेक्ट और इनडायरेक्ट अगर डिपेंड होता है तो वो प्लांट्स पर डिपेंड होता है। और प्लांट्स किस तरीके से हमारी मदद करते हैं, किस तरीके से हमारे भगवान हैं, किस तरीके से हमें न्यूट्रिशन प्रोवाइड करते हैं, तो हम सिंपल सी लैंग्वेज में वो बात करते हैं कि ये हमें खाना दे करके हमारे लिए डायरेक्ट भगवान की तरह काम करते हैं। तो चाहे कोई वेजिटेरियन हो, चाहे कोई नॉन वेजिटेरियन हो, राइट, चाहे वो प्राइमरी कंज्यूमर हो, चाहे वो सेकेंडरी कंज्यूमर हो, चाहे वो टर्शियरी कंज्यूमर हो, in any how either direct और इनडायरेक्ट तरीके से वो प्लांट्स पे डिपेंड करता है। और प्लांट्स को अपने इस काम को करने में जो डायरेक्ट हेल्प करते हैं वो हैं PLASTIDS। इसीलिए हमने कहा they are necessary for essential life processes like photosynthesis and food storage. They are easily observed under the microscope as they are large. They bear some specific pigments, thus imparting the specific color to the plants. देखिए सीधी सी बात है, आप लोग देखते हैं कि बहुत सारी पत्तियाँ हैं वो रंग बिरंगी होती हैं। हम लोगों को बड़ा अच्छा लगता है कि जब हम अपने रूम्स में या फिर गार्डन में कलरफुल लीव्स वाले प्लांट्स लगाते हैं, राइट। कुछ ऐसे प्लांट्स होते हैं जिनकी पर्पल कलर की लीव्स होती हैं, कुछ ऐसे प्लांट्स होते हैं जिनमें ग्रीन कलर के बीच में शेड्स पाए जाते हैं डिफरेंट डिफरेंट कलर्स के, तो वो सब PLASTIDS होते हैं और PLASTIDS के डिफरेंट डिफरेंट टाइप्स होते हैं, राइट। अब हम कहते हैं कौन-कौन से टाइप्स हैं, तो सिंपल हम बात कर रहे हैं कि डिपेंडिंग अपॉन द पिगमेंट्स कि इसके अंदर कौन सा पिगमेंट पाया जाता है। PLASTIDS बेसिकली यहाँ तीन तरह के होते हैं, कई बार हम इन्हें दो तरीके के बोल देते हैं, हम कहते हैं क्रोमोप्लास्ट और ल्यूकोप्लास्ट, ठीक है। क्रोमो माने कलर्ड, प्लास्ट माने PLASTIDS, रंगीन PLASTIDS और रंगहीन PLASTIDS, राइट। रंगीन प्लास्टिड और रंगहीन PLASTIDS, क्लियर। अगर वो रंग हरे रंग का होता है तो हम उन्हें सीधे-सीधे नाम देते हैं क्लोरोप्लास्ट, और हिंदी में इसे बोला जाता है हरित लवक। PLASTIDS को हिंदी में हम क्या कहते हैं, लवक कहते हैं। लवण मत बोलिएगा, लवण माने सॉल्ट होता है, तो कंफ्यूज मत होइएगा लवक क्या होते हैं और लवण क्या होते हैं। लवक होते हैं हमारे PLASTIDS जो प्लांट्स में या तो खाना बनाने का या खाना स्टोर करने का काम करते हैं, राइट। तो कहीं आपको कैटेगराइजेशन अगर तीन तरह का दिखाई देता है तो कंफ्यूज होने की ज़रूरत नहीं है, और कहीं अगर दो तरीके का दिखाई देता है तो भी कंफ्यूज होने की ज़रूरत नहीं है। ब्रॉड सेंस में हम बोलेंगे तो ये दो तरीके के होते हैं, क्रोमो और ल्यूको। लेकिन क्लोरोप्लास्ट को सबसे ज़्यादा वेटेज दी जाती है, ज़्यादातर हम बात कर लेते हैं तो PLASTIDS को डायरेक्टली प्रोपोर्शनल मान लिया जाता है क्लोरोप्लास्ट को। ये इतना इंपॉर्टेंट काम करता है, इतना ज़्यादा अमाउंट में प्रेजेंट होता है कि इसको क्लासिफिकेशन में एक अलग ही नाम दे दिया जाता है। तो हम कहते हैं भाई तीन तरह के होते हैं, राइट। और हमने यहाँ पर कह दिया कि वन, टू और थ्री, राइट। चलिए, तो इसने कहा कि ऐसे PLASTIDS जिनके पास ग्रीन पिगमेंट जो कि क्लोरोफिल है उसको बोलते हैं क्लोरोप्लास्ट, राइट। ऐसे PLASTIDS जो ग्रीन के साथ साथ और कोई कलर भी दे रहे हैं, क्यों? क्योंकि जो क्रोमोप्लास्ट है वो बहुत सारे कलर दे सकता है, उनमें से एक ग्रीन कलर है। मतलब क्लोरोप्लास्ट बेटा है क्रोमोप्लास्ट का, राइट। क्रोमोप्लास्ट बहुत सारे कलर हैं जिनमें से एक कलर ग्रीन है। इसके अलावा और कौन से कलर होते हैं? हमने देखा है कि बैंगन है ब्रिंजल कलर का होता है, राइट। इस टमाटर है लाल रंग का होता है। ऐसे बहुत सारे कलर्स हैं जो हमें प्लांट्स में either in the forms of leaves और either in the form of vegetables देखने के लिए मिलते हैं। वो सभी के सभी कलर किसकी वजह से हैं? क्रोमोप्लास्ट की वजह से। अभी बताएंगे क्रोमोप्लास्ट के पास ऐसा क्या होता है कि जो वो प्लांट को इतना सारे कलर प्रोवाइड करा पाता है। दूसरा हमने बोला कि ये तो थी कि पिगमेंट है, अब वो कौन से पिगमेंट है इसके बिहाफ पर उसको क्रोमो या क्लोरो बोला गया। लेकिन जिसके पास कोई पिगमेंट नहीं है, किसी भी रंग का पिगमेंट नहीं है, उसे हमने बोला leucoplast, right. Colour less PLASTIDS माने रंगहीन प्लास्टिड, ठीक है। तो ये खाना बनाते तो नहीं है, लेकिन जो खाना क्लोरोप्लास्ट ने बना दिया ये उसको स्टोर करने का काम करते हैं। तो हमने कहा सबसे पहले जो रंगीन प्लास्टिड होते हैं उन्हें हम बोलते हैं क्रोमोप्लास्ट। जो स्पेशली हरे रंग के होते हैं उन्हें हमने कहा क्लोरोप्लास्ट, और जिनका कोई रंग नहीं होता है, जो कलरलेस होते हैं, वो हैं ल्यूकोप्लास्ट, राइट। समझ आ गया आपको? चलिए अब हम बात करते हैं कि PLASTIDS कितने तरह के होते हैं। तो देखिए मैंने यहाँ पर आपके सामने दो अलग-अलग डायग्राम दिए हैं जो दो अलग-अलग तरीके की वैरायटी आपके सामने शो कर रहे हैं। ये दो डायग्राम देने का मेरा यहाँ पे लॉजिक क्या था, क्यों मैंने दो अलग-अलग डायग्राम दिए? मैं एक ही डायग्राम दे सकती थी और आपको सिंपल तरीके से समझा सकती थी। उसका कारण है कि इन दोनों डायग्राम की मदद से जब भी आप कुछ ना कुछ नया देखते हैं, गूगल पे सर्च करते हैं, तो आप कंफ्यूज हो जाते हैं कि हमने जो किताबों में पढ़ा है या NCERT बुक्स कहती हैं, तो वहाँ पर प्लास्टिड हम दो तरीके के पढ़ते हैं, कलर्ड और कलरलेस, रंगीन और रंगहीन। और सीधे हम कहते हैं रंगीन में जो हरे रंग के हैं वो क्लोरोप्लास्ट हैं, बाकी और सारे रंग पाए जाते हैं। जो ल्यूकोप्लास्ट हैं वो खाना स्टोर करने का काम करते हैं। और खाना स्टोर करने की बात करें तो एमाइलोज कार्बोहाइड्रेट होता है, राइट। तो जो कार्बोहाइड्रेट को स्टोर कर रहे हैं उनको बोलते हैं अमाइलोप्लास्ट। ये प्लास्ट सफिक्स हम यूज़ कर रहे हैं। प्लास्ट माने क्या है, ये प्लास्टिड के लिए amylo, amylose, carbohydrate. Then elaioplast, ये जो है ये क्या कर रहा है, फैट को स्टोर कर रहा है। और ये जो तीसरा नाम आप देख रहे हैं प्रोटीनोप्लास्ट, इसको एक नया नाम भी देते हैं, दैट इज कॉल्ड आपके सामने एल्यूरोप्लास्ट। क्या कहलाता है, मैं लिख रही हूँ यहाँ पे एल्यूरोप्लास्ट। एक्चुअली होता यह है कि वीट के अंदर जब वीट का सीड देखते हैं, मोनोकॉट का सीड देखते हैं, तो उसमें एक प्रोटीन लेयर हमें मिलती है और उस प्रोटीन लेयर को हम जो हम नाम देते हैं या जो नाम दिया जाता है वो नाम है एल्यूरॉन लेयर। तो अगर आपसे कोई पूछता है कि मोनोकॉट सीड में जो प्रोटीन लेयर है उसका नाम क्या है, तो बोलते हैं aleurone layer. Protein is directly proportional to aleurone. तो कहीं पर ये नाम एल्यूरोप्लास्ट है और कहीं पर ये नाम प्रोटीनोप्लास्ट है। चलिए, पहला डायग्राम हमने आपके सामने शेयर किया। अब जब गूगल पे जाते हैं तो ये जो नया डायग्राम दिखता है जिसमें मुझे कुछ कुछ नए नए नाम दिखाई दे रहे हैं, ना तो इनका जो डिस्क्रिप्शन है वो NCERT किताबों में दे रखा होता है ना कंपटीशन बुक्स में दे रखा होता है, लेकिन जब इतने सारे डायग्राम्स दे रखे हैं, इतनी सारी इमेजेस दे रखी हैं, जब भी प्लास्टिड की बात करते हैं तो ये नाम सामने आ जाता है, तो क्या हमें पता नहीं होना चाहिए कि नाम होता क्या है, राइट। तो वो चीज़ आपको क्लियर कट पता चल सके, चल, चल सके, इसके लिए मैंने आपके सामने एक सिंपल डायग्राम और एक जिसमें एक्स्ट्रा नाम दे रखे हैं वो डायग्राम यहाँ पर दिखाया है। सबसे पहले बताया यहाँ पे प्रोप्लास्टिड। देखिए जैसा कि नाम आ रहा है pro, pro is directly proportional to primitive, right. जो चीज़ अभी पूरी तरीके से बनी नहीं है। तो प्लांट के पास दो तरीके के टिश्यू होते हैं, एक मैरिस्टेमेटिक टिश्यू विभज्योतिक, ठीक है, और दूसरा जो होता है वो परमानेंट टिश्यू होते हैं जो पूरी तरीके से स्थायी हो चुके होते हैं, जिन्हें हिंदी में हम बोलते हैं स्थायी ऊतक। पहले वालों को हमने क्या नाम दिया, मेरिस्टेमेटिक माने विभज्योतक, जिनमें विभाजन होता रहता है, और दूसरे वाले टिश्यू होते हैं जो स्थायी माने परमानेंट हो चुके होते हैं, तो उन्हें हम परमानेंट टिश्यू कहते हैं।
तो जैसे ही सेल डिवाइड होकर के आती है और वो डिफ्रेंशिएट होती है अपने अपने कामों को करने के लिए, राइट, तो अभी वो पूरी तरीके से बहुत मैच्योर नहीं हो चुकी है, राइट। तो जिस टाइम पे वो मैच्योर नहीं हुई है और अभी अभी उसने अपना काम करने ही स्टार्ट किए हैं, तो उस टाइम उसके पास जो PLASTIDS होते हैं उनको हम बोलते हैं प्रोप्लास्टिड। ठीक है, तो ये समझ आया, प्रो माने प्रिमिटिव टाइप के प्लास्टिड, सिंपल सी डेफिनेशन है ये। इसके बाद हमने कहा कि प्लास्टिड को बांटेंगे हम कौन कौन से, क्रोमो और ल्यूको में। जो हरे रंग के थे, कलर वाले थे, ग्रीन कलर के थे, उन्हें हमने अच्छा सा नाम दिया क्योंकि सब कुछ घूम फिर करके क्लोरोप्लास्ट पर कहानी आ जाती है और हमारे दिमाग में एक पिक्चर बनती है, plastid is directly proportional to chloroplast, इसलिए हमने क्लोरोप्लास्ट को यहाँ सेंटर में लीड रोल दिया। क्रोमोप्लास्ट लाल रंग यहाँ पे दिखाया, लाल रंग दिखाने का हमारा कारण क्या था, क्यों दिखाया हमने लाल रंग? उसका कारण हमारा यही था क्योंकि लाल जैसे कोई भी रंग अगर हमें प्लांट में, पत्ती में, फल में दिखाई देते हैं तो वो सारे रंग किसकी वजह से हैं, वो क्रोमोप्लास्ट की वजह से हैं। आपसे पूछा भी जाता है क्वेश्चन कि टमाटर हरे से लाल किसकी वजह से होते हैं, तो वहाँ पे क्लोरोप्लास्ट कन्वर्ट होते हैं क्रोमोप्लास्ट में। ठीक है, अमाइलोप्लास्ट नाम जाना पहचाना सा लग रहा है, कार्बोहाइड्रेट को स्टोर करने वाले। इलियोप्लास्ट ये नाम भी जाना पहचाना सा लग रहा है, फैट को स्टोर करने वाले, बट ये नाम थोड़ा सा डिफरेंट लग रहा है, पता नहीं कहाँ से आया ये नाम। तो देखिए डेफिनेशन इंग्लिश स्पेलिंग में बहुत कम अंतर है दोनों की, दोनों की स्पेलिंग एक जैसी लग रही है, लेकिन वो इलियोप्लास्ट है जो फैट को स्टोर कर रहा है और ये आपका इटियोप्लास्ट है जो थोड़ा सा अलग है, राइट। अब यहाँ पे हम अलग की बता रहे हैं कि क्या अलग है इसमें। जब प्लांट को कुछ लंबे टाइम के लिए डार्क कंडीशन में रख दिया जाता है और उसके PLASTIDS इनएक्टिव से होने लग जाते हैं और काम नहीं करते हैं सही से, ठीक है, पत्तियां पीली पड़ जाती हैं, राइट, इसका जो क्लोरोफिल कंटेंट है वो भी खत्म सा होने लग जाता है। जो पीली पत्तियों में प्लास्टिड पाया जाता है वो है इटियोप्लास्ट। अगर हम वापस से कंडीशंस नॉर्मल करा दें, ठीक है, और वो ग्रीन कलर का हो जाए तो इलियोप्लास्ट कन्वर्ट हो जाएगा किसमें, क्लोरोप्लास्ट में। ठीक है, प्रोप्लास्टिड प्रिमिटिव टाइप के प्लास्टिड, और इटियोप्लास्ट जो है वो उन पत्तियों में पाया जाता है जो लाइट की कमी की वजह से पीली पड़ने लग गई है, लेकिन अगर उनको वापस टाइमली लाइट मिल जाएगी तो वो दोबारा से नॉर्मल हो जाएंगी और क्लोरोप्लास्ट में कन्वर्ट हो जाएंगी। चलिए जी, अब हम बता रहे हैं आपके सामने इसी का एक क्विक रिकैप ले रहे हैं जो अभी तक हमने पढ़ा। प्लास्टिड नंबर वन टाइप कैसे? क्लोरोप्लास्ट लीड रोल की वजह से हमने इसको नंबर वन दे दिया। क्रोमो, हालाँकि बहुत सारे कलर हैं जो बहुत सारे कलर दिखा रहे हैं, वो इंपॉर्टेंट होना चाहिए। यहाँ पापा को इंपॉर्टेंट करना चाहिए, मतलब क्रोमोप्लास्ट को बड़ा रखना चाहिए। लेकिन क्यों? क्योंकि हमने कहा जीवन के लिए ऊर्जा जरूरी है, ऊर्जा के लिए भोजन जरूरी है, और भोजन जिस प्रोसेस के थ्रू आ रहा है, जिसकी वजह से प्लांट भगवान हैं, वो प्रोसेस है फोटोसिंथेसिस, और जो उस प्रोसेस को करता है वो नंबर वन। तो इसलिए हमने क्या किसको दिया नंबर वन? क्लोरोप्लास्ट को। ठीक है, क्लोरोप्लास्ट के पास क्लोरोफिल होता है और ये ग्रीन कलर प्लांट को देता है। क्रोमोप्लास्ट के पास कैरोटिनॉइड पिगमेंट होते हैं और कैरोटिनॉइड के अलावा कैरोटीन और जेंथोफिल जो पीला रंग देता है, इस टाइप का पिगमेंट होता है। ये लाल हो सकता है, ऑरेंज हो सकता है, येलो हो सकता है, ऐसा कलर हो सकता है। ल्यूकोप्लास्ट कोई कलर नहीं हो सकता, कलरलेस। खाना बनाते नहीं है, बने बनाए खाने को स्टोर कर रहे हैं। तो हमने कहा एमाइलोप्लास्ट स्टार्च को स्टोर कर रहा है, इलियोप्लास्ट फैट को स्टोर कर रहा है, और एल्यूरोप्लास्ट जो मैंने नाम आपके सामने लिख के दिया था, ये प्रोटीन को स्टोर कर रहा है। तो देखिए इतनी बार मैंने इस बात के सामने ये बात कर दी कि शायद आपको ये बात अब तक याद भी हो चुकी होगी। ठीक है, क्रोमोप्लास्ट के पास पिगमेंट कौन कौन से थे? कैरोटेनॉइड पिगमेंट था, ठीक है, जिसकी वजह से रेड ऑरेंज येलो कलर इसने दिया। ठीक है, कहाँ कहाँ पाया गया? पत्ती फलों में पाया जाता है, और जो फूलों में रंग बिरंगा रंग दिखाई देता है आपको, जिसकी वजह से आप क्या कर रहे हो, फूलों की तरफ अट्रैक्ट हो रहे हो, राइट। वो अट्रैक्शन किसकी वजह से? क्रोमोप्लास्ट की वजह से है। कौन सा फल? फल पे क्वेश्चन आता है, टमाटो फ्रूट पे बहुत क्वेश्चन आता है, बहुत ज़्यादा क्वेश्चन आता है कि टमाटो का रंग, टमाटो जब कच्चा होता है तो हरे रंग का होता है, उस टाइम उसके पास क्लोरोप्लास्ट होते हैं, हरित लवक होते हैं। इसके बाद इनको हम हिंदी में बोलते हैं वर्णी लवक, राइट। कौन से लवक? वर्णी लवक, राइट, ये है वर्णी लवक। ठीक है, तो यहाँ पर हमने बोला वर्ण माने कलर, और कलरलेस वालों को बोलते हैं अवर्णी लवक। तो देखिए ये जो लीफ में आपको बीच में पर्पल कलर दिखाई दे रहा है, ये कलर भी किसकी वजह से है? क्रोमोप्लास्ट की वजह से है। तो फ्रूट का एग्जाम्पल दिया तो टमाटो फ्रूट आपने लिया, रूट का एग्जाम्पल दिया, क्वेश्चन पूछा आपसे रूट को लेकर के, तो उसे हमने कैरेट रूट का एग्जाम्पल दिया। और अगर फ्लावर में पूछा तो फ्लावर में हमारे पास में बहुत सारे एग्जाम्पल हैं। फ्लावर की पत्तियां तो पंखुड़ियाँ तो हमें दिखाई देती हैं, वो तो रंग बिरंगी हैं ही। और क्वेश्चन ये पूछा कि फूल का जो पंखुड़ियाँ हैं वो किसकी वजह से रंग बिरंगी होती हैं, तो हम कहते हैं क्रोमोप्लास्ट माने वर्णी लवक की वजह से। ठीक है, एक ही चीज़ को बार बार बताने की यहाँ क्या ज़रूरत है अलग अलग तरीके से। देखिए सीधी सी बात है, मैं एक ही चीज़ को आपको हर तरीके से समझाने की कोशिश कर रही हूँ, क्योंकि जो portion examination point of view से इम्पॉर्टेंट होता है, हम नहीं चाहते कि वो किसी भी कीमत पे आप गलत करके आएँ।
चलिए जी, इसने कहा कैरोटिनॉइड कंटेनिंग क्रोमोप्लास्ट डेवलप, ये फिर क्वेश्चन आपके लिए इंपॉर्टेंट हो गया। किससे? वो ल्यूकोप्लास्ट से भी हो सकता है और राइट क्लोरोप्लास्ट से भी हो सकता है। क्लोरोप्लास्ट एक टाइप है किस, राइट, किसके, जिसका नाम दे रहे हैं क्रोमेटोफोर। क्रोमेटोफोर जो पिगमेंट है that is Croma माने कलर। क्रोमा जहां भी इंपार्ट होता है, जहां भी आता है, इसका सीधे सीधे मतलब है जो चीज़ कलर दे रही है। तो ऐसे पिगमेंट जो कलर दे रहे हैं वो क्या है, क्रोमोप्लास्ट हैं। ठीक है, किसी भी एंगल से ये क्वेश्चन आपके छूटने नहीं चाहिए। क्लोरोप्लास्ट के पास क्या क्या था? क्लोरोफिल था, कैरोटेनॉइड होते हैं। जब आप फोटोसिंथेसिस पढ़ेंगे, फोटोसिंथेसिस में अभी हम क्लोरोप्लास्ट के अंदर जाएंगे और बताएंगे यहाँ पर आपके सामने क्लोरोप्लास्ट में क्या-क्या चीज़ें होती हैं जो फोटोसिंथेसिस करने में मदद करती हैं। तो वहाँ मैं बताऊंगी कि प्लांट में क्लोरोफिल ए होता है जो लीड रोल करता है, क्लोरोफिल बी होता है, जेंथोफिल होता है और कैरोटिनॉइड्स होते हैं, जो सब मिलकर के फोटोसिस्टम बनाते हैं और लाइट को एब्जॉर्ब करते हैं और फिर पानी को तोड़ने में मदद करते हैं ताकि फोटोसिंथेसिस की लाइट रिएक्शन कंप्लीट हो सके। चलिए, इसने बोला इसी को, these are the pigments which are responsible for the trapping light energy essential for photosynthesis. Bar bar slides कुछ मिलती जुलती जरूर दिख रही हैं, लेकिन हर बार आपको कंटेंट नया दिखाई दे रहा है, तो प्लीज मिस मत करिए। फिर हमने बोला ल्यूकोप्लास्ट जो होते हैं वो प्राइमरी ऑर्गेनेल होते हैं जो खाने को स्टोर, स्टोर करते हैं। हमने यहीं पे बताया कि स्टार्च को, ऑयल को, प्रोटीन को करते हैं। ठीक है, कौन कौन सा क्या करता है ये हम आपसे बता चुके हैं पहले ही, इससे जस्ट पहले वाली स्लाइड में। चलिए, अब जिसका आपको बहुत इंतजार था, जिस जो लीड रोल में था, अब हम उसे डिस्कस कर रहे हैं, वो है क्लोरोप्लास्ट। ठीक है, तो यहाँ हमने बोला कि जो क्लोरोप्लास्ट होते हैं वो हरे रंग के होते हैं और उन प्लांट्स में पाए जाते हैं जो ग्रीन कलर के हैं। इसके बाद जब आप पत्ती का स्ट्रक्चर देखते हैं तो पत्ती के स्ट्रक्चर में जो लेयर है, सबसे ऊपर एपिडर्मिस, नीचे एपिडर्मिस, बीच वाली जो सेल्स होती हैं उन सेल्स को हम मीजोफिल सेल्स कहते हैं। ये जो फिल वर्ड है ना वो पत्ती के लिए आता है और मीजो माने बीच में, राइट। तो ऐसी सेल्स जो पत्ती के सेक्शन के बीच में प्रेजेंट हैं, दो cells are known as mesophyll cells. In mesophyll cells के पास बहुत सारे छोटे छोटे गोल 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 स्ट्रक्चर्स होते हैं। सेल है, सेल के पास गोल गोल स्ट्रक्चर होते हैं एंड these goal goal structures are called chloroplast. ये गोल हो सकते हैं, अंडे के आकार के हो सकते हैं, मतलब राउंड हो सकते हैं, ओवल हो सकते हैं, लेंस शेप्ड हो सकते हैं। इनकी शेप जो है वेरी करती है और बहुत इंपॉर्टेंट सी शेप अभी आपके सामने दिखाई दे रही है। This shape is called ribbon shaped, right. This ribbon shape, shaped chloroplast is present in a particular algae and the algae is called No, you don't know? Anybody? Spirogyra. Okay, spirogyra is the basic algae. ये जो काई है जो हमें आसपास में देखने के लिए मिलती है, इसे हम साइंटिफिकली स्पाइरोगायरा के नाम से जानते हैं और इसके पास जो क्लोरोप्लास्ट पाया जाता है that chloroplast is specially ribbon like chloroplast. Okay, इसके बाद इसकी लेंथ के बारे में बात करें तो इसकी लेंथ अलग अलग साइज की होती है, कहीं लंबे गोल ओवल पाए जाते हैं। तो इसने कहा कि इसकी लेंथ वेरी करती है और इसकी लेंथ जो है पाँच से दस माइक्रोमीटर हो सकती है और जो विथ है वो दो से चार माइक्रोमीटर हो सकती है। देखिए इसका नंबर बहुत ज़्यादा वेरी करता है सेल टू सेल, ठीक है। कुछ ऐसे ऑर्गेनिजम्स हैं, कुछ ऐसे प्लांट्स हैं जिनके पास ये एक भी हो सकता है, जैसे कि क्लेमाइडोमोनास, और कुछ ऐसी हैं एल्गी, ओके, जिनमें बीस से चालीस क्लोरोप्लास्ट पर सेल भी पाए जाते हैं मीजोफिल की पत्तियों में। अगर आपसे पूछा जाए कि कौन से प्लांट में सबसे ज़्यादा क्लोरोप्लास्ट पाया जाता है तो इसके लिए आप आंसर देंगे स्पिनच, पालक, राइट। पालक आप देखिए लाके घर पे, वो इतना ग्रीन होता है, ठीक है, कि अगर आप उसको हाथ से काटेंगे तो आपके हाथ भी ग्रीन ग्रीन हो जाएंगे। आप उसको कपड़े में काट के निचोड़ेंगे तो बहुत सारा आपको ग्रीन ग्रीन रस दिखाई देगा। वो सब जो ग्रीन ग्रीन रस है वो एक्चुअल में क्या है, क्लोरोप्लास्ट ही तो है, राइट। तो अगर आपसे पूछा जाता है सबसे ज़्यादा कौन से प्लांट में क्लोरोप्लास्ट पाया जाता है, किसकी लीव्स में पाया जाता है, तो यहाँ पर आप बोलोगे किसमें, स्पिनच में। ओके, चलिए नेक्स्ट, ये होता कैसा है, इसका स्ट्रक्चर कैसा होता है। तो देखिए आपसे ये भी क्वेश्चन पूछा जाता है कि माइटोकॉन्ड्रिया और क्लोरोप्लास्ट में क्या-क्या सिमिलैरिटीज़ हैं, माइटोकॉन्ड्रिया और क्लोरोप्लास्ट में क्या-क्या डिसिमिलैरिटीज़ हैं। ये क्वेश्चन बताने के लिए मैंने पहली लाइन यहाँ पे इंट्रोड्यूस की है कि जैसे कि माइटोकॉन्ड्रिया में होता है वैसे ही क्लोरोप्लास्ट के पास भी दो लेयर्स होती हैं। पहली layer is outer membrane and the second layer is inner membrane. Okay, और इन दोनों लेयर्स के बीच में जो स्पेस फिल्ड होता है वो हमारा इंटर मेम्ब्रेन स्पेस हुआ करता था, ये माइटोकॉन्ड्रिया के पास भी था। तो कौन-कौन सी चीजें कॉमन हो गई माइटोकॉन्ड्रिया इसके पास में? Number one is the outer membrane, second is the inner membrane, third is the inter membrane space. अभी और भी कुछ बाकी है जो दोनों के पास कॉमन है, इसे हम इसी सेक्शन में डिस्कस करने जा रहे हैं। तो हमने यहाँ पे बोला कि ये जो पूरा स्पेस है जो यहाँ पर आपके सामने प्रेजेंट है, देखिए मैं रेड कलर से दिखा रही थी तो पहले ही कुछ और बना हुआ है रेड कलर से, ठीक है। तो यहाँ पे मुझे कलर चेंज करना है और मैं आपके सामने दिखा रही हूँ। ये जो पूरा जो मटेरियल है, this complete fluid material is called stroma. जितना यहाँ पर वो साइट इंपॉर्टेंट है जो फोटोसिंथेसिस की लाइट रिएक्शन करती है, उतनी ही सेकेंड साइट भी इंपॉर्टेंट है जिसका नाम स्ट्रोमा है। और वो स्ट्रोमा इसलिए इंपॉर्टेंट है क्योंकि स्ट्रोमा एग्जैक्टली क्या कर रही है, वो डार्क रिएक्शन माने फूड को सिंथेसिस, जो सिंथेसिस करने का बेसिक काम है, कार्बन डाइऑक्साइड को फिक्सेशन करने का, फिक्स करने का, वो स्ट्रोमा के अंदर होता है। ओके, तो हमने बोला था space limited by the inner membrane of the chloroplast is called stroma. A number of organized flattened membranous packet sac like called the thylakoids which are present inside the stroma. Okay, ये जो आप देख रहे हैं एक के ऊपर एक, एक के ऊपर एक, एक के ऊपर एक, जो कॉइन्स का ढेर लगा हुआ है, ठीक है, ये इसे भी हम स्पेशल नाम बोलेंगे। ओके, इस ढेर को हम कहते हैं ग्रेना, इस ढेर को हम कहते हैं ग्रेना, और इस ढेर का सिंगुलर वर्ड आता है ग्रेनम। ठीक है, इस ग्रेनम की बाउंड्री को थाइलेकॉइड कहा जाता है। तो थाइलेकॉइड वो इंपॉर्टेंट सी जगह है जहां पर फोटोसिंथेसिस की लाइट रिएक्शन कंप्लीट होती है। तो आपने बोला thylakoids are arrange in the stacks माने ढेर, like the piles of the coins called grana. ढेर को आपने बोला grana and the singular word is granum. And ठीक है, ग्रेना की जो मेम्ब्रेन्स हैं, these membrane constitute thylakoid membrane, और इसके जो बीच का स्पेस होता है that particular space is called lumen of thylakoid. ठीक है, थाइलेकॉइड मेम्ब्रेन में ही इलेक्ट्रॉन ट्रांसपोर्ट चेन चलती है जो फोटोसिंथेसिस की लाइट रिएक्शन को कंप्लीट कर पाती है। इसके बाद हमने यहाँ पर जो इम्पोर्टेंट पार्ट डिस्कस करना है वो है कि इसके पास क्या होते हैं, राइबोसोम। अच्छा, इसके भी राइबोसोम बिल्कुल सही माइटोकॉन्ड्रिया की तरह कैसे होते हैं, सत्तर एस टाइप के। कैसे होते हैं बच्चों, सत्तर एस टाइप के। और इसके पास ये जो अपने पास डीएनए दिखाई दे रहा है, इसका भी डीएनए कैसा है, थ्रेड लाइक डीएनए है। और ये भी कैसा डीएनए है, सर्कुलर डीएनए। कैसा डीएनए है, सर्कुलर डीएनए। ठीक है, that is circular DNA. Okay, चलिए, thylakoids are arranged in the arranged in the stack like the piles of coins called grana or the intergranal thylakoids. Okay, चलिए नेक्स्ट। अब आपके सामने जानने की थोड़ी सी एक्साइटमेंट तो होगी कि एग्जैक्टली थाइलेकॉइड होती कहाँ पर है, कहाँ रहती है थाइलेकॉइड, कहाँ से आती है थाइलेकॉइड। ओके, तो हमने कहा in addition there are flat membranous tubes which are called stroma lamellae connecting to the thylakoids of the different grana. मैं पीछे वाली इसमें जा रही हूँ आपके सामने। ये देखिए, एक ग्रेना कनेक्ट हो रही है किससे, दूसरे ग्रेना से। तो ये जो ग्रेना ग्रेना एक दूसरे से कनेक्ट हो रही हैं, ये जिन मेम्ब्रेनस स्ट्रक्चर से कनेक्ट होती हैं, उन मेम्ब्रेनस स्ट्रक्चर को बोलते हैं हम दैट इज स्ट्रोमा लैमेली। ठीक है, हालाँकि ये भी क्या है, थाइलाकॉइड की तरह ही काम करती हैं, फोटोसिंथेसिस की लाइट रिएक्शन ही का, की तरह कर, करती हैं, बट इनका जो स्ट्रक्चर होता है वो थोड़ा सा डिफरेंट होता है। अब हमारे सामने आती है बात, राइट, अब हमारे सामने बात आई कि the membrane of the thylakoid encloses a space and this space is basically called lumen. ठीक है, तो ल्यूमेन आपको कहा the stroma of the chloroplast contain enzymes which are required for the synthesis of the carbohydrates and protein. ठीक है, तो स्ट्रोमा के अंदर जो खाना बनाने वाला काम होता है, जो सी ओ टू का फिक्सेशन करने का काम होता है, वो सी ओ टू का फिक्सेशन करने वाले सारे एंजाइम्स पाए जाते हैं। ये अपने साथ लेकर के रहता है, राइट, डबल स्टैंडर्ड, डबल स्टैंडर्ड जो डीएनए है, और वो भी कैसे टाइप का है, सर्कुलर टाइप का डीएनए इसके पास होता है, सेवेंटी एस टाइप के राइबोसोम्स होते हैं। इसके जो राइबोसोम्स हैं वो साइटोप्लाज्म के राइबोसोम जो कि एटी एस टाइप के होते हैं उनसे डिफरेंट होते हैं। चलिए अब लास्टली हम डिस्कस कर रहे हैं आपके सामने जो सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट है प्रैक्टिस क्वेश्चंस का। तो हमने कहा सबसे पहला क्वेश्चन हम आपके सामने डिस्कस कर रहे हैं कि सारे के सारे PLASTIDS जो हैं वो किससे इवॉल्व हुए हैं। तो मैंने आपके सामने जो पीपीटी बनाई थी, एक प्रेजेंटेशन, एक स्लाइड दी थी और उसमें दो तरीके के डायग्राम दिखाए थे। वो सिर्फ इसी रीज़न की वजह से दिखाए थे कि जब आपसे क्वेश्चन पूछा जाएगा तो आप उसको सॉल्व कर पाओगे। ओके, तो हम यहाँ पर बोल रहे हैं कि ल्यूकोप्लास्ट तो खुद एक पार्ट है, क्लोरोप्लास्ट भी एक पार्ट है, क्रोमोप्लास्ट भी एक पार्ट है, लेकिन प्रोप्लास्टिड जो था वो रूट ओरिजिन में था, जहाँ से सारे PLASTIDS इवॉल्व हो रहे थे। फिर हमने कहा which of the following species lack plastid, किसके पास नहीं होते हैं। ठीक है, फंजाई और एनिमल्स के पास होते हैं, नहीं होते, फंजाई अपना खाना बनाती ही नहीं, एनिमल अपना खाना नहीं बनाती हैं, तो इन पे भी नहीं होते हैं। अच्छा, प्लांट्स के पास तो होते हैं, तो ये तो ऑप्शन हो ही नहीं सकता। ठीक है, बैक्टीरिया के पास भी नहीं होते हैं, एनिमल्स के पास भी नहीं होते हैं और फंजाई के पास भी नहीं होते हैं, तो ऑप्शन कौन सा सही है, C. Which of the following is not a colourless plastid, ठीक है, जो रंगीन नहीं है, तो बताइए। एमाइलो बिल्कुल रंगीन नहीं है, रंगहीन है और कार्बोहाइड्रेट स्टोर कर रहा था। इलियो फैट को स्टोर कर रहा था, ये भी ल्यूकोप्लास्ट का एक पार्ट है। प्रोटीनोप्लास्ट, ये भी ल्यूकोप्लास्ट का एक पार्ट है जो प्रोटीन को स्टोर कर रहा है। रोडो जो वर्ड आता है ना बच्चों, वो आता है रेड कलर के लिए। तो अगर हम पढ़ेंगे और एल्गी का क्लासिफिकेशन पढ़ेंगे तो वहाँ पर हम एक एल्गी की class पढ़ेंगे जिसको रोडोफाइसी कहते हैं, राइट। ये जो रोडोफाइसी ग्रुप के लोग हैं, ये रोडो वर्ड आता है वो किसके लिए आता है, that is of red colour. ठीक है, तो हमने यहाँ पर बोला हमारी आँख में भी एक पिगमेंट होता है रोडोप्सिन, वो भी क्या करता है, रेड कलर का पिगमेंट होता है। ओके, तो चलिए rhodo is equal to red, road माने रोड नहीं होता, सड़क नहीं होता, rhod is equal to this R H O D O is equal to red colour, ठीक है। तो जब कलर की बात आ गई तो वो कलरलेस तो हो ही नहीं सकता, तो यहाँ पर ऑप्शन हुआ सही सी वाला, ठीक है। तो चलिए दोस्तों, अब हम आपसे बात कर रहे हैं, आपको अगर ये हमारी वीडियो पसंद आई है, मेरी ये वीडियो पसंद आई है, तो प्लीज़ लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना बिल्कुल भी मत भूलिए। बेल आइकन दबाना और भी आपके लिए इंपॉर्टेंट है, द रीज़न बीइंग कि आपको आने वाली जो नेक्स्ट वीडियो है जिसमें मैं आपके सामने वैक्यूल, राइबोसोम्स और सेंट्रियोल को डिस्कस करने जा रही हूँ, बहुत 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 इंपॉर्टेंट है, राइट। इनकी इंपॉर्टेंस को ध्यान में रखते हुए प्लीज़ अपनी पढ़ाई कंटिन्यू रखिए। कुछ लोग सोच रहे होंगे कि अभी तक बायोलॉजी की कितनी और वीडियोस आपके सामने आएंगी, जैसे कि कमेंट सेक्शन में किसी ने मुझे लिख के भेजा है कि बायोलॉजी की मैम और कितनी क्लासेस होंगी, तो बेटा आप भी तो दिल थाम के बैठिए, अभी तो आपका सिर्फ बायोलॉजी सेक्शन स्टार्ट हुआ है और मैं आपके सामने साथ सिर्फ एक ही चैप्टर डिस्कस कर पाई हूँ। ऐसे भी बहुत सारे चैप्टर्स हैं, बहुत सारे टॉपिक्स हैं जो आपके साथ डिस्कस करने हैं, तो प्लीज़ आप इंटरेस्ट से बैठिए। अगर कोई डाउट आता है तो आप मुझसे पूछिए और मेरे कमेंट सेक्शन में लिख करके मुझे ज़रूर बताइए कि अगर आपको कुछ नई चीज़ सीखनी है। कोई सजेशन देना चाहते हैं तो भी आप कमेंट सेक्शन में लिख करके मुझे बता सकते हैं, आसानी से बता सकते हैं। हाँ, कोई डाउट अगर आप मुझसे क्वेश्चन पूछ रहे हैं जिसकी एक्सप्लेनेशन चाहिए तो प्लीज़ उसके नेक्स्ट वीडियो आप ज़रूर देखिए जहाँ पर आपको उसका आंसर मिल जाएगा। दूसरी ज़रूरी बात यह है कि अगर आप सच में पढ़ाई करना चाहते हैं और आपको लगता है कि आपको ऐसे बहुत सारे क्वेश्चंस, क्वेश्चन पेपर्स की ज़रूरत है, तो प्लीज़ आप हमारा app ias with harimohan download करिए, जहां आपको ये सारी चीज़ें मिल जाएंगी। आप हमसे कांटेक्ट कर सकते हैं टेलीग्राम पे, फेसबुक पे, ट्विटर पे, आप हमें WhatsApp कॉल कर सकते हैं। और अगर आप मेरे साथ लाइव क्लासेस में जुड़ना चाहते हैं तो आप ऑनलाइन एडमिशन लेकर के हमारे साथ जुड़ सकते हैं और मेरी ऑनलाइन क्लासेस अटेंड कर सकते हैं। चलिए दोस्तों, मिलते हैं अगली class में नए टॉपिक के साथ। बहुत बहुत धन्यवाद।